अमेरिकी एफ पैंतीस के खिलाफ अपनी प्रतिस्पर्धात्मकता की जांच करने के लिए चीनी विमान कंपनी द्वारा चीनी जे इकतीस स्टील्थ लड़ाकू विमान का परीक्षण किया गया है, जिसे ग्रह पर सबसे उन्नत लड़ाकू विमान माना जाता है। अमेरिकी एरोस्पेस दिग्गज लॉकहीड मार्टिन द्वारा विकसित एफ पैंतीस एक सिंगल सीट, सिंगल इंजन, हर मौसम में काम करने वाला मल्टीरोल लड़ाकू विमान है। लड़ाकू जेट को हवाई श्रेष्ठता और स्ट्राइक मिशन दोनों सहित कई प्रकार की भूमिकाएं निभाने के लिए डिजाइन किया गया है। पहले से ही नौ देशों के साथ सेवा में एफ पैंतीस से दुनिया भयभीत है और संभवतः घातक रूसी निर्मित एस चार सौ सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइलों का मुकाबला करने वाला एकमात्र विमान है। इसके अलावा लड़ाकू विमान के पास प्रभावशाली आयुध, उन्नत एवियोनिक्स और इलेक्ट्रॉनिक युद्ध और खुफिया निगरानी और टोही क्षमताओं से संपन्न है। जे इकतीस gyrfalcon, जिसे शेनयांग एफ सी इकतीस या जे पैंतीस के नाम से भी जाना जाता है, shenyang aircraft corporation द्वारा विकसित एक जुड़वां इंजन, मध्यम आकार का पांचवीं पीढ़ी का लड़ाकू विमान है। ये चेंगदू जे बीस के बाद निर्मित दूसरा स्वदेशी स्टील्थ लड़ाकू विमान है। इसने 2012 में अपनी पहली उड़ान भरी थी। सैन्य विशेषज्ञों के अनुसार जे इकतीस को नज़दीकी वायु समर्थन, हवाई बमबारी और वायु अवरोधन संचालन में उन्नत रक्षा क्षमताएं प्रदान करने के लिए डिज़ाइन किया गया है। ये दुश्मन की हवाई सुरक्षा को कुचलने की क्षमता भी रखता है। कथित तौर पर लड़ाकू विमान में असाधारण गतिशीलता, गुप्त विशेषताएं हैं और इसमें दो आंतरिक हथियार हैं जो दो मध्यम दूरी की मिसाइलों को ले जा सकते हैं। इसमें बेहतर एवियोनिक्स, बेहतर स्थितिजन्य जागरूकता प्रदान करने वाले सेंसर, बेहतर रडार ट्रैकिंग और लक्ष्यीकरण क्षमताएं और एकीकृत इलेक्ट्रॉनिक युद्ध प्रणाली हैं। जे इकतीस के नवीनतम प्रोटोटाइप में कई संशोधन हो सकते हैं, जो चीनी सेना की युद्ध क्षमताओं को और मजबूत कर सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक जे इकतीस को चीन का सबसे महत्वाकांक्षी निर्यात गुणवत्ता वाला फाइटर जेट माना जाता है क्योंकि यह स्ट्राइक क्षमताओं और स्टील्थ सुविधाओं के साथ एक सस्ता मल्टी रोल प्लेटफॉर्म प्रदान करता है। कई विशेषज्ञ चीनी जेट और लॉकहीड मार्टिन के पांचवीं पीढ़ी के लड़ाकू विमान के बीच समानता से चकित हैं। यह कोई आश्चर्य की बात नहीं है, ये देखते हुए कि चीन अन्य देशों के मॉडल की नकल करने के लिए कुख्यात है। पिछले दिनों कई चीनी विमानों में अमेरिकी और रूसी लड़ाकू विमानों का प्रभाव देखा गया था। विश्लेषकों के मुताबिक चीन के जे बीस लड़ाकू विमान में भी लॉकहीड मार्टिन एफ बाईस रैप्टर और एफ पैंतीस के कई तत्व पाए गए हैं। हालांकि जे इकतीस भौतिक पहलुओं में एफ पैंतीस लड़ाकू विमान के समान दिख सकता है, लेकिन ये स्पष्ट नहीं है कि चीनी लड़ाकू विमान में एफ पैंतीस जैसी ही गुप्त क्षमताएं हैं या नहीं।
जे इकतीस में एक स्टील्थ एरोडायनेमिक डिज़ाइन है और इसमें स्टील्थ कोटिंग भी होने की संभावना है। हालाँकि, जो कारक इसे एफ़ पैंतीस से अलग बना सकते हैं, वे है रडार अवशोषक कोटिंग सामग्री की उपस्थिति और आंतरिक हथियार बे का उपयोग। बीजिंग के पास व्यापक इलेक्ट्रॉनिक समर्थन और हवाई ईंधन भरने की क्षमता का अभाव है जो वर्तमान में एफ़ पैंतीस और एफ़ बाईस रैप्टर जैसे अमेरिकी स्टील्थ लड़ाकू विमानों के पास है। इस बिंदु पर ये भी स्पष्टता की कमी है कि क्या जे इकतीस को वाहक आधारित नौसैनिक लड़ाकू विमान के रूप में शामिल किया जाएगा। इसके अलावा, भले ही लड़ाकू विमान में वाहक क्षमता हो। इन परिदृश्यों को देखते हुए, कुछ विशेषज्ञों का मानना है कि पांचवीं पीढ़ी के एफ़ पैंतीस और एफ़ बाईस रैप्टर की स्टील्थ जोड़ी के बजाय जे इकतीस फाइटर के चौथी पीढ़ी के अमेरिकी लड़ाकू विमानों के खिलाफ प्रतिस्पर्धा करने की अधिक संभावना है।